गाइस वेलकम बेक टो मैं चैनल में जीना सु गाइस हम लोग आज बेलेंटाइंडी की पाटी सेलिब्रेट कर रहे हैं सु भावी और मैं कर रहे हैं भावी यह है मेरी भावी हम दोनों मिलकर आज बेलेंटाइंडी सेलिब्रेट कर रहे हैं तो आज आपके साथ छोटा सा ब्लॉग में सेयर करूंगी तो आप ब्लॉग को पूरा देखे और अगर ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें अगर आपको इसकी रैस्पी चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे बता दे तो मैं आपके साथ रैस्पी सेयर कर दूँगी अभी हम लोग जीरा रैस बना रहे हैं, मैंने सुचा कि यह रैस्पी आपके साथ सेयर कर दूँ अब आज को ज्यादा नहीं भूना है, बस हलका सही फ्राइ करना है, अब इसमें हम लोग चावल डालेंगे अब नमक डाल रहे हैं इसमें हम गरम असला डालेंगे, चावल को फ्राइ करने बाद इसमें पानी डालेंगे तो डेड़ ग्लास चावल में हम लोग तीन ग्लास इसमें पानी डाल रहे हैं अब इसको अच्छी तरीके से मिलाकर कुकर को बंद कर देंगे फिर इसमें हम लोग तीन सीटी लगाएंगे तो गाइस ये देखिए जीरराइस हमारे बंची के हैं ये देखिए कितने बढ़िया बने हैं तो अगर आपको ये रैस्पी अच्छी लगी हो तो कमेंट करकर मुझे जरूर बताएं कि रैस्पी आपको कैसी लगी तो गाइस आज हमने ये सब बनाया खाने के लिए ये है मिक्स वेज की सबजी और पूरी जीरा राइस एंड डाल खीर एंड कचुमल सो ये उपर से अभी आने वाले हैं बाबी के घर पे में इनका इंतिजार कर रही हूं बैलों लेकर और जोज लेकर अभी आ गये हैं प्यूट कर दिया जबकि बैलन्टआंडी था क्योंकि हमारी एंड़ सिर्दिन पहले ही गई हूई है इस लिए प्यालों प्यूटिन का जितना भी सेंड ओलेशन था पूरा सेंडिरेशन हमने भावी की घर पर मिलकर किया था क्योंकि यह ड्यूटी नहीं गए थे और यह घर पर थे इसलिए मैंने और भाव ने सुचा कि हम उनके घर पर सेलिब्रेट करें और भाईया ड्यूटी गए थे तो हमने इन दोनों को ही बताया नहीं था कि आज हम बैलल टांडे सेलिब्रेट कर रहे हैं जैसी यह लोग आए इनको हमने सर्प्राइज दिया अभी हम लोग थोड़ा सा फोटो सुट कर रहे हैं जैसी यह लोग रहे हैं जैस का ब्लोग इतना ही था अगर आपको यह ब्लोग अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें कमेंट कर दें बबाबाई टेक केर